आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा क्वेश्चन क्या अगर find the particular solution of the following problem. हमारे पास DIFFERENTIAL EQUATION दी गई है x square d y minus x square plus x y plus y square d x equals to zero at y one equals to one पे। तो हमें इसका सॉल्यूशन निकालना है। देखिए इसका क्वेश्चन को कैसे करेंगे हम। सबसे पहले अपनी DIFFERENTIAL EQUATION लिख लेते हैं। ये हमारे पास x square d y minus का x square plus x y plus y square d x बराबर है किसके, जीरो के। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर डी वाई लिख सकते हैं हम, x square plus x y plus y square d x ऐसे लिख सकते हैं हम इसे। तो ये क्या हो जाएगा, अब डी एक्स को इस तरफ ले आते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास d y by d x, और एक्स स्क्वायर को इस तरफ ले जाते हैं तो ये हो जाएगा x square by x square plus x y plus y square upon x square plus y square upon x square. तो यहाँ से एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे एक्स का एक पावर इससे कट जाएगा और ये हो जाएगा हमारे पास d y by d x बराबर आ जाएगा हमारे पास one plus y by x plus y square upon x square. इसे हम मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब हम क्या करेंगे, put x equal to lambda x and y equals to lambda y. ये हम किस लिए कर रहे हैं, ताकि हम चेक करें कि हमारी जो इक्वेशन है होमोजीनियस है या नहीं। तो ये हो जाएगा d y by d x बराबर हो जाएगा one plus lambda y upon lambda x plus lambda y का स्क्वायर प्लस लैम्डा एक्स का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा d y by d x हो जाएगा one plus lambda y upon lambda x plus lambda square y square upon lambda square x square. तो ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया। तो हमारे पास जो फाइनली इक्वेशन बन के आई वो क्या आई, d y by d x बराबर क्या हो गया, one plus y by x plus y square upon x square. अगर हम इसे मान लें इक्वेशन सेकंड, तो हमारी जो इक्वेशन फर्स्ट है और इक्वेशन सेकंड है, equation one and equation second जो है हमारे पास क्या है, are same. Therefore, therefore ये क्या है हमारे पास, therefore it is an homogeneous equation. ये हमारे पास होमोजीनियस आ गई। तो अब, अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर हम इक्वेशन ले लेते हैं, हमारे पास क्या है, d y by d x बराबर क्या है, one plus y by x plus one y square by x square. तो अब हमारे पास कोई भी होमोजीनियस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, y बाई एक्स जो होता है उसको हम मान लेते हैं कोई भी variable, put y by x equal to यहाँ पर हम मान लेते हैं t के बराबर है। तो y क्या हो जाएगा हमारे पास, y हो जाएगा हमारे पास टी एक्स। तो अब क्या कर देंगे, by, by differentiating, by differentiating both sides with respect to x, with respect to x, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा dy by D x बराबर क्या हो जाएगा, अगर हम ये करेंगे तो प्रोडक्ट रूल लग जाएगा इसमें, ये हो जाएगा d t by d x into में x, और ये हो जाएगा प्लस का x का डिफरेंशिएशन वन, तो ये वन इंटू टी। तो यहाँ से हमारे पास d y by d x की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, d y by d x की वैल्यू आ जाएगी x d t by d x plus t. तो अब इसकी वैल्यू हम पुट कर देते हैं किसमें, इसमें हम पुट कर देते हैं, इसको मान लेते हैं इक्वेशन थर्ड। वैसे तो ये वन टू और थ्री जो हमने एज्यूम करी है वो सेम है हमारे पास, तब भी हम इसको एज्यूम कर लेते हैं ताकि हमें इजी रहे। तो ये d y by d x बराबर हो जाएगा one plus y square y by x plus y square by x square. तो ये हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास x d t by d x plus t one plus यहाँ पर y by x plus y square upon x square, तो ये हो जाएगा one plus t plus t का स्क्वायर। तो यहाँ से टी से टी कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारे पास, इसको हम अगर सॉल्व करेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं d t by one plus t square और ये हो जाएगा डी एक्स अपॉन एक्स। तो अब क्या करेंगे, by integrating, by integrating, by integrating both side, दोनों तरफ हम अगर इंटीग्रेशन कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास tan इनवर्स टी, और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास लॉग एक्स और ये हो जाएगा प्लस का सी। और हमें क्या बोला गया है, हमें बोला गया है y one at y one equals to one पे हमें वैल्यू निकालनी है। देयरफॉर इससे हमें क्या पता चल गया आएगा कि y equals to one at x equal to one, ये हमें पता चल जाएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं, पहले हम ये वाली जो इक्वेशन है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं tan inverse y by x बराबर लॉग एक्स प्लस सी। तो put x equal to one and y equals to one, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास tan inverse, tan inverse one by one बराबर लॉग वन प्लस सी। तो यहाँ से tan इनवर्स वन की वैल्यू क्या होती है हमेशा पाई बाय फोर, और लॉग वन की वैल्यू जीरो, तो सी की वैल्यू आ गई पाई बाय फोर। तो हमारे पास जो इक्वेशन बनेगी ये हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फोर्थ। तो इक्वेशन नंबर फोर्थ हमारे पास क्या बनेगी, tan inverse y by x बराबर क्या होगा? Log x plus pi by four. यही हमारा सॉल्यूशन है DIFFERENTIAL EQUATION का, यही हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।